आह, लोग बदला लेते हैं, वो कहते हैं कि ये वो डिश है जो जितनी ठंडी हो जाए उतनी अच्छी लगती है, लेकिन अगर पैसिवली बदला लिया जाए तो उससे फनी कुछ नहीं हो सकता। अपने स्कूल में परेशान करने वाले बच्चों को हैंडल करने और पूप से बनी हुई आइसक्रीम से लेकर स्कैमर को एक्सपोज करने तक आ गया समय जब हम लोगों को पैसिवली अग्रेशन दिखाते हुए देखेंगे। मैड हाउस मिसचीफ। आपके साथ चीटिंग हुई हो तो ये काफी हौसला दिलाने वाली बात हो सकती है, लेकिन क्या हो अगर आपके साथ चीटिंग हो और आपको छोड़ दिया जाए और अपना सामान लेकर बाहर निकलने के लिए कह दिया जाए, और ये सब तब जब आपका पार्टनर एक वर्क ट्रिप के सिलसिले में बाहर गया हो। वेल, यही सेम चीज ड्यूक नाम के आदमी के साथ हुई। तो इसने फैसला किया कि अपनी पार्टनर को पागल कर देगा, लिटरली पागल। <laughs> इस दिल दहला देने वाली खबर से उभर कर ड्यूक पर घर में कुछ छोटे छोटे नॉइज मेकर वो लेकर के आ गया। ये बहुत ही अनोइंग करने वाली डिवाइस होती है जो कुछ ही देर में इरिटेटिंग आवाज निकालती है और ऐसी अजीब आवाजें जैसे कि बच्चों की हंसी और अजीब सी तेज चुभने वाली आवाजें। अब घर छोड़ने से पहले ड्यूक ने इन डिवाइसेस को जगह जगह पर छुपा दिया। कई महीने बीत गए और वो अपने दोस्तों के साथ था और तब उन्होंने इससे पूछा कि क्या वो कोई अच्छा प्रैंक जानता है जो वो और लोगों के साथ कर सके। तब ड्यूक ने उन्हें नॉइज मेकर के बारे में बताया और वो हंस पड़े। अब जाहिर है कि ड्यूक ने पूछा कि वो क्यों हंस रहे हैं, फिर पता चला कि उनकी एक्स और उनका नया पार्टनर सिर्फ कुछ ही महीने साथ रहे। दोनों ही ओर से शिकायतें होती रहती थी कि घर पर कुछ अजीब सी आवाजें आती हैं और बात ये थी कि दोनों को ही अलग अलग आवाजें सुनाई देती थी। दोनों में से किसी को नहीं पता था कि आखिर चल क्या रहा। बहुत ढूंढने के बाद नए पार्टनर को कुछ ऐसा मिला कि दोनों पागल हो गए और ये सब वो लड़का हैंडल नहीं कर पाया और वो अपने घर और रिश्ते दोनों से बाहर निकल गया। जब ड्यूक के दोस्तों ने उसे सब कुछ बताया तो वो बस मंद मंद मुस्कुरा रहा था। <laughs> इस सिचुएशन की सबसे गजब बात यह थी कि इसके प्लान ने कितना गजब का काम किया। मेरे से पंगा मत लो। कभी कभार आप लोग ऐसे लोगों से मिलेंगे जो बहुत ही बदतमीज होते हैं, वो भी बिना किसी कारण के। रेडिट यूजर ट्रबल्ड नेबर भी 2002 में एक रेस्टोरेंट में डिनर करते टाइम ऐसी लड़कियों के ग्रुप से मिला। शुरू में तो सब ठीक लग रहा था जब वो उसके पीछे बैठी हुई थी और परेशान नहीं कर रही थी। जब वो चली गई तो उनमें से एक वहां पर अपना चश्मा भूल गई। अब हमारा हीरो मदद करने वाला था तो उठाओ चश्मा देने के लिए चला गया। वो कार में थी इसलिए उसने उनका अटेंशन अपनी तरफ करने की कोशिश की, लेकिन जब उसने ऐसा किया तो आगे बैठी दो लड़कियां उस पर हंसने लगी। फिर उन्होंने गाड़ी चालू की और गालियां दी और अपनी मिडिल फिंगर खिड़की से बाहर निकाल दी। फिर एकदम से हमारा हीरो हीरो नहीं रहा, <laughs> अपने हाथ में अभी वो चश्मे लिए हुए था। उसने डस्टबिन खोला और उसमें डाल दिया। फिर वापस रेस्टोरेंट चला गया। कुछ मिनट बाद ही वो लड़कियां अपना चश्मा ढूंढने के लिए वापस रेस्टोरेंट में आई। वेटर ने ट्रबल नेबर की तरफ इशारा कर दिया। वो उनके पास आई और पूछा कि चश्मा कहाँ है? उसका जवाब, जब तुमने मुझे मिडिल फिंगर दिखाई दी तब मैंने चश्मे को डस्टबिन में फेंक दिया। लड़कियां वहां से बिना सॉरी बोली चली गई, लेकिन फिर कुछ टाइम के बाद वो फिर से आई और पूछा कि आखिर उसने किस डस्टबिन में फेंका है। ट्रबल मेकर ने कंधों से इशारा किया कि मुझे क्या बताओ, फिर मिडिल फिंगर दिखा दी और फिर से अपना खाना खाने लग गया। वो खाना और ज्यादा टेस्टी लगने लगा था भाई। ये शायद बदला लेने की स्वीट डिश का कमाल था, है ना? लेकिन आपको पता ही है बदला लेने से भी अच्छा क्या टेस्ट करता है। मेरे सबसे लेटेस्ट वीडियो की डलने की खबर सबसे पहले जानना, वो लाइक और सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, नहीं तो मुझे भी ऐसे ही बदला लेना पड़ेगा। मजाक कर रहा हूँ यार। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है? शैतान पड़ोसी। अगर आप रात में कभी अपने पड़ोसी के घर से आ रही तेज आवाज से रात में नींद में जाग गए हैं तो आपको पता ही है कि कितना इरिटेटिंग होता है। लेकिन कुछ लोग बस बैठे बैठे इसको सहते नहीं, अरे वो तो पलटवार करते हैं। जैसे एक कपल जिसने डिसाइड किया कि वो अपने ऊपर रहने वाले पड़ोसी से सेम बदला लेंगे और चुप नहीं बैठेंगे।
वाह, अब मैं सोच रहा हूँ कि सुबह के चार बजे उन्हें ये पैरों की आवाज़ कैसी लग रही होगी। और फिर हमें मिलता है कनाडा के कॉमेडियन मैटोब्रेन, जो इसी बीमारी से परेशान थे। फिर उसके दिमाग में आया कि वो अपने पड़ोसी के ब्लूटूथ स्पीकर को कनेक्ट कर सकता है और कुछ ऐसा सुन सकता है जो उसने खुद बनाया।
Your music sucks.
Moral of the story, अपने से नीचे रहने वाले कॉमेडियन को जिसे म्यूजिक बनाना और तुम्हारे स्पीकर को हैक करना आता हो ना, उसे कभी भी परेशान मत करो। लेकिन कोई भी इस चीज को यूट्यूबर मैथ्यू से बढ़िया नहीं कर पाया, जिसने अपने पड़ोसियों से बदला लेने के लिए खुद ही एक स्पेशल डिवाइस बनाकर रख दी। दीवार से एक माइक्रोफोन अटैच करके, सर्किट से छेड़खानी करके और दो बड़े स्पीकर लगाकर हमारे आदमी ने एक टेक्नोलॉजिकल डिवाइस को बना डाला। जब भी पड़ोसी तेज म्यूजिक बजाते थे तो ये बात सर्किट के लाल बटन को दस सेकंड के लिए दबाता था और स्पीकर दीवार से तेज आवाज उन तक वापस पहुंचाता था। और इसने बहुत ही गजब का काम किया।
Our neighbors are playing their loud music again, as you can probably hear. So uh, I've got the system all set up here.
जीनियस। ओरिजिनल वीडियो में तो लड़का अपने पड़ोसियों को who let the dogs out गाना तेज तेज बजाकर परेशान कर रहा था, लेकिन मैं उस गाने की वीडियो नहीं डाल सकता वरना मेरे सारे पैसे तो बाहर वाले खा जाएंगे, आप समझ रहे हैं ना। फिर भी दोनों तरफ से इतनी तेज गाने बजने के बाद मैं तो ये सोच रहा हूँ क्या कोई तीसरा पड़ोसी है जो कि इनसे परेशान होकर अपार्टमेंट के बाहर बेसबॉल बैट लेकर खड़ा हुआ है। गाली देता कुरियर। अप्रैल 2022 में Reddit user salty weight 247 supermarket में ग्रोसरी बैग के साथ वापस आ रहा था। जब वो अपने अपार्टमेंट के पास पहुंचा तो वहां पर एक पार्सल वाला अपनी ट्रॉली लेकर खड़ा हुआ था। सॉल्टी जब अपना मेल बॉक्स चेक कर रहा था तब उसने पार्सल बॉय को अंदर आने के लिए कहा, लेकिन इससे पहले कि सॉल्टी उससे कुछ कहे, इससे पहले वो एलिवेटर में चढ़ गया और सॉल्टी उस पर चढ़ भी नहीं पाया और वो वहां से चला गया। अब क्योंकि सॉल्टी का घर सेवन्थ फ्लोर पर था और उसके पास भारी बैग्स थे तो उन्हें लेकर जाना बहुत ही इरिटेटिंग था, लेकिन अभी चीज़ें खराब होना बाकी थी। एलिवेटर फोर्थ फ्लोर पर रुक गया और जितना रुकना था उससे ज़्यादा टाइम तक रुका रहा। फिर वो फिफ्थ फ्लोर पर गया, वहां भी रुका रहा। सॉल्टी ने अंदाजा लगा कि कुरियर वाला जब पार्सल दे रहा होगा तो एलिवेटर पर अपनी ट्रॉली लगा देता होगा, जिससे कि बाकी लोग अंदर न घुस पाए। और सुनिए, एलिवेटर ऊपर जाता रहा और हर फ्लोर पर रुकता रहा। अब सॉल्टी को गुस्सा आ रहा था और आखिर लड़का अपने आप को समझता क्या है तो उसने विलन बनने का फैसला किया। फिर उसने एलिवेटर का सिक्सटीन फ्लोर तक पहुंचने का इंतजार किया और फिर वो एकदम से एलिवेटर के सेवन्थ फ्लोर तक के सारे बटन्स को दबाने लगा। फिर वो सीढ़ियों के पास रुका, एलिवेटर उसके फ्लोर से नीचे उतरी। जब तक ये फिफ्थ फ्लोर पर पहुंचा तब उसने कुरियर वाले की आवाज सुनी, जो कि इसलिए गुस्सा थी क्योंकि ये तीसरी बार एलिवेटर रुका था और यहाँ से चीजें और खराब होने लगी। जी हाँ, एकमात्र चीज यहाँ से बढ़ रही थी वो था इसका blood pressure. Get rocket. California में लोग जाने जाते हैं वाइल्ड पार्टीज करने के लिए, लेकिन जरूरी नहीं है कि जितने भी लोग वहां रहते हैं वो सब पार्टी करें। जियोलॉजिस्ट मेलिसा स्क्रगजस भी इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती, लेकिन जब कुछ बच्चों के ग्रुप ने रात में पार्टी करते टाइम उनकी गाड़ी के आगे बड़ा सा पत्थर रख दिया तो उन्हें गुस्सा आया। शायद ही उनको पता हो कि मेलिसा स्क्रगजस से पंगा नहीं लेने का। ठीक सुबह के साढ़े सात बजे वो अपनी आवाज़ करने वाला ड्रिल लेकर अपने घर से बाहर निकली। बच्चों को सोए हुए ज़्यादा देर नहीं हुई थी और उन्हें ज़ोर का हैंगओवर होने वाला था। तो हुआ ये कि मेलिसा ने लगाया अपना हेडफोन और चालू कर दिया अपना ड्रिल और तोड़ने लगी उस बड़ी सी चट्टान को कई टुकड़ों में, वो भी बहुत ही गुस्से में। और ये जल्दी खत्म होने वाला काम नहीं था। वो ये कानों में चुभने वाली आवाज़ अपने पड़ोसियों के कानों में चार घंटे तक डालती रही। ये बहुत ही खराब अलार्म है भाई। आखिर में उनका काम खत्म हुआ और वहाँ से हट गई। मेलिसा ने अपना बदला नहीं लिया, बल्कि सबको हिला डाला भाई। पूप्ड आउट। किसी को भी स्कूल में परेशान करने वाला बच्चा पसंद नहीं होता, तो जब ऐसा जो करता है उसे वापस वैसा ही मिलता है, तो उससे ज्यादा सेटिस्फाइंग कुछ नहीं होता। ब्राजील के BeAmazed देखने वाले ल्यूक भी अपनी बुली से डरा करते थे, लेकिन यार शायद ही किसी को अंदाजा हुआ कि आगे क्या होने वाला। बुली हमेशा ही बच्चों के पास जाकर उनसे उनका खाना मांगा करता था और ना देने पर मारने की धमकी देता था। ल्यूक भी इस खाने की वसूली का बहुत बार शिकार बन चुका था, लेकिन एक दिन फिर से अपना खाना खोने के बाद उसने कहा कि अब बस बहुत हो गया। तो स्कूल से घर आने के बाद उसने वही किया जो गुस्से में सब करते हैं। जी हाँ, उसने टॉयलेट में ढेर सारी पॉटी की, फिर ग्लव्स पहनकर उसे वहाँ से उठाया और उस आइसक्रीम स्टिक पर लगा दिया। ठीक है, मान लिया कि गुस्से में सभी लोग ऐसा नहीं करते, जो भी हो उसने तो इसको ऐसा शेप दिया कि बिल्कुल पूप स्टिक जैसा लगने लगा। फिर उसने एक बाउल में चॉकलेट पिघलाई और उसके ऊपर लगा दी, जैसे कि स्मेल छुप जाए। मुझे लगता है कि आप सभी ने अंदाजा लगा लिया होगा कि ये किसके पेट में जाने वाली है। फिर हमारे हीरो ने इस ब्राउन मैस को फ्रीजर में रात भर जमने के लिए रखा। अगला दिन आया और ल्यूक ने उसे अपने लंच बॉक्स में पैक कर दिया। जाहिर है कि जब लंच टाइम हुआ तो उसका बुली ल्यूक के पास आया और आंखों में थी उसकी चमक। बिना पीछे हटे ल्यूक ने उसे अपना लंच दे दिया। बुली खुश हुआ, बहुत बड़ा सा बाइट लिया और तुरंत बाहर भी निकल गया। हर जगह <laughs> ल्यूक जोर से हंसने लगा। बुली रोते हुए वहां से भाग गया। ल्यूक को स्कूल से निकाल दिया गया, लेकिन आप शर्त लगा सकते हैं कि उस दिन के बाद से कभी भी बुली ने किसी का खाना नहीं चुराया होगा। तो जहां आप अपनी पॉटी पॉलिश नहीं कर सकते, वहीं आप उसके ऊपर चॉकलेट जरूर लगा सकते हैं भाई। खोई चाबी वाला कलीग। अगर आपको कोई खोई हुई चाबी मिले और उसके साथ ही एक फ़ोन नंबर, तो आप उस नंबर पर कॉल करेंगे और वो चाबी उसके अगले मालिक तक पहुंचाएंगे, है ना। तो जब यूके की एक फैमिली मैकार्डल के साथ ऐसा हुआ तो उन्होंने भी ऐसा ही किया, लेकिन वो ये देख के चौंके कि सामने वाले का रिएक्शन वो नहीं था जो एक्सपेक्ट वो कर रही थी। बाद में पता चला कि चाबी एक बड़े प्रैंक का एक पार्ट है, जिसे वहां पर बदला लेने के लिए वहां पर रखा गया था। आप जानते हैं कि असल में जेफ की नहीं थी, ये एक फर्जी चाबी थी जिसमें उसका नंबर लिखा हुआ था, जिससे कि ये एमिली जैसे लोग उसे कॉल करें और परेशान हों। और जिसने भी इसे वहां पर रखा था वैसे ही कई और चाबियां भी कई जगहों पर रखी हुई पाई गई। सब पर अलग अलग नाम लिखे थे, पर नंबर सब पर एक ही थे। हुआ ये कि जेफ या फिर जो भी उसका असली नाम हो, उसका एक पुराना कलीग था जिसके साथ उसकी अच्छी नहीं बनती थी, तो इसलिए वो जहां भी चाबी रख सकता था उसने रख दी। और क्या बाद में पता चला कि ये बदला लेने वाला प्रैंक पूरी दुनिया में हो रहा है, क्योंकि ये एक टिकटॉक ट्रेंड है भाई।
मुझे नहीं पता कि उस बेचारे ने ऐसा क्या किया कि उस बेचारे को यह सहना पड़ा, लेकिन ये वाकई में बहुत ही खराब है। मेरी मानो चीज़ें आमने सामने बैठकर सॉल्व करो। मेरा मतलब बात करना ही तो लड़ाई सुलझाने की चाबी है भाई। रूमी का बदला। जब आप किसी के साथ एक ही घर में रह रहे हो तो खटपट तो होगी ही और इससे बचा नहीं जा सकता, लेकिन कुछ साल रहने के बाद इस चीज़ से बाकियों के कंपैरिजन में ज़्यादा अलग तरीके से डील करते हैं लोग। एक लड़का ऐसे इंसान के साथ रहता था जो हमेशा ही टॉयलेट पेपर को उल्टा रख देता था। तो एक दिन उसने कहा कि वो उसे सीधा रखे, लेकिन जब वो वापस रेस्ट रूम गया तो उसने देखा ये क्या ये एक रूमी की तरफ से ओवर रिएक्शन हो सकता है? हो सकता है आपको इसी के साथ रहना होगा, लेकिन वहीं एक इंसान ऐसा भी है जिसने अपना खाना चुराने वाले रूमी से बदला लेने के लिए किया। उसने उसके लिए पिज्जा का एक स्लाइस छोड़ा था। बात ये थी उस स्लाइस में स्लाइस नहीं था। हम्म, आप समझ ही होंगे मैं क्या कह रहा हूँ, झूठ नहीं बोलूंगा, मैं तो फिर भी इसे खा लेता, लेकिन जितनी भी रूममेट्स की लड़ाइयाँ होती ना, उन सब में ये सबसे खराब होती है कपल्स की। एक ऐसा ही कपल का झगड़ा हुआ 2013 में और मनाने वाले ने मनाया एक लंच बॉक्स बनाकर, एक टेस्टी मीट, चीज और प्लास्टिक का सैंडविच। जी हाँ, वो माफ़ी नहीं मांग रहे थे, ये तो बस एक तरीके का Passive Aggression था। <laughs> मुझे मालूम है कुछ लोग अमेरिकन चीज़ को प्लास्टिक चीज़ कहते हैं, लेकिन असल में उनका मतलब ये नहीं होता है। शर्मसार स्कैमर। खराब बात है कि दुनिया में धोखा देने वाले बहुत हैं। मुझे मालूम है क्योंकि मैं खुद इनके चक्कर में पड़ा हुआ हूँ, लेकिन कई बार उनके साथ भी कुछ ऐसा होता है जिसके लिए वो खुद जिम्मेदार होते हैं, जैसा कि Reddit user drunken black sheep को स्कैम करते हुए समय हुआ जब स्कैमर उनसे $1500 हड़पना चाह रहे थे। शीप उस समय अपने मिड ट्वेंटीज में थे और उनकी माने तो उस समय वो सॉफ्ट गर्ली और बेबी फेस रखती थी और इसी वजह से बहुत ही होशियार होने के बाद भी जब वो मैकेनिक के पास जाती थी तो मैकेनिक समझते थे कि उन्हें कुछ भी नहीं पता। तो एक दिन वो गैराज में तेल बदलवा रही थी। उस टाइम एक मैकेनिक ने उनकी कार को फ्री इंस्पेक्शन दिया। फिर उसने कहा कि उनकी गाड़ी के हालात सही नहीं है और वो कभी भी पूरे तरीके से टूट सकती है। दिखाने के लिए उसने इन्हें गाड़ी के एयर फिल्टर निकाल कर दिखाए जो कि ग्रीस, धूल और मरे हुए कीड़ों से भरा हुआ था। लेकिन हमारी सीधी सादी गुड़िया जानती थी कि मैकेनिक गलत बता रहा है क्योंकि एक दिन पहले ही उसने ये बदलवाया था। तो यहाँ पर ये गुंडा बस बड़ी बड़ी बातें बताकर उनको डराना चाह रहा था। तुरंत ही हमारी शीप के दिमाग में एक प्लान आया हम्म, कि मैकेनिक की सच्चाई सामने लाए। ऐसा दिखाने लगी जैसा कि वो कार के बारे में कुछ भी नहीं जानती और दुखी होने की एक्टिंग करने लगी। फिर उसने अपने डैड को कॉल किया जो कि एक मैकेनिक है और उन्हें भी अपने खेल में शामिल कर लिया। गैराज में मौजूद सभी लोग अब उसे देख रहे थे क्योंकि शीप रोने लगी थी कि उसे कितने सारे पैसे खर्च करने पड़ेंगे। मैकेनिक शायद ही कुछ समझ पा रहा था और खुश हो रहा था, लेकिन तुरंत एकदम से शीप के एक्सप्रेशन बदल गए और वो हंसने लगी। मैकेनिक का हंसता हुआ चेहरा तुरंत हैरानी में बदल गया और फिर शीप ने अपने डैड को लाउड स्पीकर पर डाल दिया। वो भी हंस रहे थे। एयर फिल्टर्स को अपने हाथ में लेकर शीप ने सबको बताया कि कैसे एक दिन पहले ही उन्होंने उसको बदलवाया। तो जाहिर है कि मैकेनिक झूठ बोल रहा था। वो हंसती रही और फिल्टर उसकी तरफ उछाल दिया और कहा कि इसे साफ कर दो जिससे कि वो वापस जा पाए। अब तो सब यहाँ तक कि कस्टमर्स भी हंसने लगे। मैकेनिक का पूरा चेहरा लाल हो गया। बिना कुछ कहे उसने फिल्टर्स को लिया और जैसा कहा गया था वैसा किया और उसके साफ फिल्टर वापस लगाने के बाद शीप वहां से निकल गई। यही तो है जिसे कर्मा कहते हैं।
कचरे को बाहर निकालो। अगर आपने कभी भी किचन में काम किया है तो आपको पता होगा कि आपको चीज़ें संभालनी होती हैं, नहीं तो पूरे किचन में आग लग जाएगी। सच में रेडिट यूजर एलिना 247 किचन में अपने साथी के साथ काम कर रही थी, जिसे या तो मालूम नहीं था कि वो आलसी थी, लेकिन वो हमेशा ही नशे की हालत में आया करती थी या फिर आती नहीं थी। और जब वो आती थी तो अपने झूठे बर्तन साइड में किसी और को धोने के लिए रख देती थी, और तो और वो वहीं पर अपने आधे भरे कॉफी मग को भी छोड़ दिया करती थी जब तक कि वो दही ना बन जाए। और फिर जब उसे होश आता था तो वो उन्हें डिश वॉशर में डाल देती थी। हफ्तों तक अपने आलसी को वर्कर की गंदगी साफ करने के बाद एलेना लास्ट में अपनी लिमिट्स में पहुँच गई। एक दिन जब वो काम से लौटी तो उन्हें मिला गंदगी का पहाड़ और सिंक में झूठे बर्तनों का ढेर। वेल, एलेना जानती थी कि ये किसके हैं, तो बिना किसी सेकंड थॉट के उसने उन सबको उठाया और डस्टबिन में फेंक दिया, वो भी एक स्मैश साउंड के साथ। ये कहना सही हुआ कि उसके बाद से लेजी को वर्कर ने वहां झूठे बर्तन लाना बंद कर दिया और उसे अपने झूठे बर्तन भी साफ करने पड़े। शायद उसने अपना फैला हुआ रायता खुद ही समेटा। <laughs> बेडरूम का मजाक। सभी को बीच की ट्रिप्स अच्छी लगती है ना। अगर आपको सैंड नहीं भी पसंद है तब भी सूरज और समंदर भी प्यार करने के लिए काफ़ी है, लेकिन इनमें से कुछ भी मैं अपने घर में नहीं चाहता हूँ। तो मुझे नहीं पता कि जब ये आदमी अपने घर पर वेकेशन से वापस आया और अपने रूममेट को पूरा बेडरूम का नक्शा इसमें बदलते हुए देखा तो उसे कैसा फील हुआ होगा। जो लड़का हमारे सवाल में है उसने एक महीने की वेकेशन जीती थी और उसे ये बात उसके रूमी के लिए बड़ी परेशान करने वाली थी। तो उन्होंने कहा कि अब वेकेशन पर ही हैं तो वहीं पर रहो। अब देखो मैं झूठ तो नहीं बोलूंगा, ये वाकई में बहुत ही बकवास दिख रहा है, लेकिन इसमें बहुत मेहनत लगी होगी। पर चलो ये मानो कि ये पहले से तो साफ ही है, लेकिन ये बात तो पक्की है कि इस रेत का पूरे तरीके से इस कमरे से बाहर निकलना <laughs> इम्पॉसिबल है। और अगर इन लड़कों को सालों तक कुछ भी सामान मिलता रहे तो मुझे हैरत नहीं होगी। क्या ये सब वर्थ इट था भी? मुझे नहीं पता, लेकिन कोशिश जोरदार थी भाई। खांस डालो। माना कि कोविड नाइन्टीन ने मास्क पहनना मैंडेटरी कर दिया, लेकिन 2013 में अगर आप एशिया में नहीं रहते हैं जहां पर मास्क फेमस है तो आपको अलग नजरों से देखा जाता था। रेडिट यूजर नाशिवा एशिया में नहीं रहती थी और उसे हाल ही में पता चला था कि उसे कैंसर की कीमोथेरेपी की वजह से वो कमजोर हो गई और हॉस्पिटल में रहती थी, लेकिन कभी कभार उसे बाहर निकलने दिया जाता था, लेकिन इसके लिए उसने खुद को बचाने के लिए मास्क पहनना पड़ा। तो ऐसी एक रेयर दिन में नाशिवा अपने लोकल मॉल में गई और वहां रिलैक्स करने के लिए बेंच पर बैठ गई। लेकिन तभी एक यंग लड़का आया, उनका मजाक उड़ाने लगा, वो बिना किसी बात की। मजाक उड़ाना तो इसमें बहुत ही बोल रहा हूँ मैं, ये तो उससे बुरा था, लेकिन उसने नाशिवा से कहा था कि उसे प्ले और बाकी सभी की जिंदगियों को भी रिस्क में डाल रही है, और तो और उसने ये भी कहा कि उसे कहीं जाकर मर जाना चाहिए। ये तो बड़ा अच्छा लड़का लग रहा है भाई। उससे मैं नाशिवा उठी और उस लड़के के पास आने का, लेकिन जब वो उनसे कुछ इंच दूर था तो नाशिवा ने अपना मास्क नीचे कर दिया और उसके मुंह पर दो बार खांस दिया और बोली उफ्स। इसका असर तुरंत दिखा। लड़का हक्का बक्का रह गया और कुछ ही सेकंड बाद वहां से भाग गया। नाशिवा वापस बैठ गई और इस पल को सोचकर मुस्कुरा दी। मास्क के बावजूद बदला लेने की खुशी छिप नहीं रही थी भाई। कार पार्क की उथल पुथल। अगर आप कार चलाते हैं और आपने कभी भी किसी के साथ कुछ गलत किया है तो सावधान रहें, सतर्क रहें, क्योंकि पता चला है कि बदला लेने का सबसे अच्छा तरीका किसी की गाड़ी से छेड़खानी करना।
लेकिन आप खुद की मदद अपनी कार बेवकूफ़ की तरह पार्क ना करके कर सकते हैं, इस लड़के की तरह, जिसने एक ही कार में दो पार्किंग जितनी स्पेस कवर कर ली। अगर आप ना समझ पा रहे हो तो बता दूँ कि कचरा फेंकने वाला प्लास्टिक है जिसे किसी ने कार पर चढ़ा दिया और जिसकी भी ये कार थी उसने भी यही गलती की, लेकिन उसकी पनिशमेंट ज़्यादा खराब थी। जी हाँ, किसी ने लिटरली इस स्मार्ट कार को अपनी तरफ कर लिया जिससे कि ये एक ही स्पेस में आ गई। <laughs> लगता है चिड़िया मोड़ने वाला आसान था, लेकिन कार से बदला लेने वाली हरकतें सिर्फ गलत पार्किंग करने वालों के लिए नहीं है। जब एक आदमी ने अपनी गर्लफ्रेंड पर चीट करने का सोचा तो उसकी पार्टनर ने बहुत ही फैशनेबल तरीके से बदला लिया, जो कि था सोने की खदान खरीदने जितना पैसा सैनिटरी टॉवल खरीदने में लगाना और उसकी कार उसमें पूरे तरीके से ढक देना। ये बहुत बड़ी कोशिश थी भाई। जहां चाह है, चाहे जितना भी ये दुख करने वाला आइडिया क्यों ना हो, लेकिन मौत तो एक दिन आनी है। ये जिंदगी का किस्सा है। लेकिन अगर आपने बहुत मेहनत की है तो जिंदगी के अंत में मौत के करीब आपके पास बहुत सारे पैसे होंगे जिन्हें आप जिसे चाहे उसे देने के लिए छोड़ सकते हैं। रेडिट यूजर गेमर नर्ड 93 के दादाजी ने पहले से ही इस सिचुएशन के लिए तैयारी कर ली थी और उन्नीस सौ अट्ठानवे में अपनी वसीयत बना दी, जो कि उसकी बीवी के साथ में था। उसे अपनी सभी चीजों के साथ बेचा जा सकता था। जो पैसा मिले वो गेम नर्ड के पापा, उनकी आंटी और कजिन में बढ़ता था। इस बात का सेंस भी है क्योंकि इन तीनों को ही कपल ने रेस किया था। बस दिक्कत यही थी कि जब पैसे आए तो गेम नर्ड के पापा ने कहा कि लायन शेयर उनके पास जाएगा। क्यों? उनके पास कोई भी रीजन नहीं था, बस वो यही कहते थे कि उनका उस पर हक है। जो भी हो, अब चलते हैं मार्च 2022 में। तब लालची पापा ने 10 घंटे ट्रैवलिंग की और पहुंच गए दादाजी के घर वही पुरानी बातें करने। अब तक सब लोग इनकी वजह से थक चुके थे, तो बूढ़े दादाजी ने कुछ करने का सोचा। गेमनट के पापा जब घर से बाहर हुए थे तो उनके पास एक कॉल आया। वो कॉल था दादू का, जिसमें उन्होंने ये कहा कि अब सात हिस्से होंगे और अब इसमें गेमनट और उसकी बहन भी शामिल होंगे। मतलब कि सबसे बड़ा शेयर मिलना तो दूर, अब उनको पहले से भी कम हिस्सा मिलने वाला था। वाह, इस बात से हमें पता चलता है कि जहां चाहे वहां रहा है। तभी कहते हैं भैया कि लालच बुरी बला है। कूड़े को कूड़ा करना। चलिए बैठ जाइए, क्योंकि अगर आपको लगता है कि अभी तक आपने बहुत कुछ अच्छी कहानियां सुनी हैं तो आगे आने वाली कहानी से बढ़कर कुछ भी नहीं है। Reddit user donut clouds America के पेंसिल्वेनिया के एक शांत पड़ोस में रहा करता था। कहा तो यही जाता है, पड़ोस तब तक शांत था जब तक कि उसकी ये बकवास पड़ोसी वहां शिफ्ट नहीं हुई। बहुत ही बकवास से मेरा मतलब है पूरे दिन रात म्यूजिक बजाना, नौ महीने की प्रेगनेंसी में स्मोकिंग करना और नॉर्मली भी बहुत इरिटेट करना। और इन सब में भी सबसे खराब बात थी वो अपना कचरा डोनट क्लाउड के गार्डन में फेंकने लगी थी, जो कि खुद में बहुत खराब था। और ऊपर से उनके मोहल्ले की पॉलिसी भी थी, कचरा पर्पल बैग्स में होना चाहिए, नहीं तो उसे कलेक्ट नहीं किया जाएगा। और डोनट क्लाउड की पड़ोसी, जिसे हम सूजी बोलते हैं, वो इसके एक्स्ट्रा पैसे देने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थी, तो इसलिए जो बैग्स वो डोनट के बगीचे में फेंकती थी उनको उठाया नहीं जाता था। जब डोनट क्लाउड ने इसके बारे में उससे बात की तो वो हंसने लगी और पुलिस ने भी इस बात पर कुछ भी नहीं कहा। तो ऐसे ही महीनों तक चलता रहा। अब डोनट क्लाउड के पास सिवाय डबल पर्पल बैग्स खरीदने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था <laughs> जिससे कि वो सूजी को अभी कचरा रैप कर सके। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं चल सकता था और थोड़ा सस्ता मोहल्ला भी था और डोनट जानता था कि जहां उसने अपना घर खरीदा था वहीं सूजी ने अपना घर किराए पर लिया था। तो उसके मन में एक शैतानी आइडिया पनपने लगा। डोनट ने सूजी के मकान मालिक का नंबर ढूंढा और उन्हें फोन करके कहा कि वो बगल वाला घर मार्केट प्राइस से ज्यादा में खरीदने के लिए तैयार है। मकान मालिक को तो इस बात पर खुश होना ही था। तो अगला काम जो डोनट ने किया वो था उसी फैंस से जिससे सूजी कचरा फेंकती है वहां से उसका घर खाली करने का नोटिस दे दिया। और सूजी को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं आई।
लेकिन चाहे वो कितनी भी मेहनत क्यों ना करे, वो कानून से तो नहीं लड़ सकती। इकतीस दिनों बाद सूजी वहाँ से चली गई और यहाँ डोनाल्ड क्लाउड ने खुद के लिए एक और प्रॉपर्टी बना ली। वाह, उसने वाकई कचरे को कचरा बनाकर फेंक डाला और वो भी अलग तरीके से। ठीक है, तो फिर आज के लिए बस इतना ही। मैं इतना ही हैंडल कर सकता हूँ। आपका फेवरेट कौन सा है और क्या आपके पास बताने के लिए और कहानी है, वो अगले वीडियो में अपनी जगह बना सकती हैं, तो नीचे कमेंट करके मुझे बताइएगा। और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया।